आप देख रहे हैं India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपके साथ मैं रचना बंसल। आपने दिल्ली का कंझावला कास पिछले दिनों बहुत ज़्यादा सुना है, जिसमें अंजलि 20 साल की युवती को कई किलोमीटर तक घसीटा गया और उसकी जान ले ली गई, उसकी मौत हो गई। उस वक्त भी हमने देखा था कि पॉलिटिकल पार्टीज के नेता कहते हुए नजर आए थे कि हाँ इंसाफ मिलेगा। दिल्ली पुलिस कह रही थी कि जांच चल रही है, हालाँकि अभी जांच की प्रक्रिया चल ही रही है, अभी इन प्रोसेस है ये पूरा केस। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष swati maliwal ने उस वक्त भी आवाज बुलंद की थी। साथ ही अंजलि की दोस्त निधि को लेकर भी उन्होंने कई सवाल उठाए थे और ये कहा था कि निधि की भूमिका इसमें बहुत ज्यादा सस्पिशियस है। अगर वो गाड़ी में बैठे हुए सभी लोग आरोपी हैं और उन्हें पुलिस कस्टडी में लेकर जांच चल रही है, उनके खिलाफ एफआईआर हुई है, तो निधि को क्यों छोड़ दिया गया है? निधि से भी सख्ती से पूछताछ होनी चाहिए, क्योंकि वो टीवी पर जाकर उलझुल कुछ भी बोल रही है। और अब अंजलि के जाने के बाद उसका कैरेक्टर एसेसिनेशन शुरू हो गया है, यानी कि उसका चरित्र हनन शुरू हो गया है। swati maliwal ने तब भी गुस्सा किया था। अभी बीती रात की घटना है जो swati maliwal ने खुद अपने ट्वीट पर शेयर भी की है। swati maliwal चूंकि दिल्ली के जंतर मंतर पर खिलाड़ियों का धरना प्रदर्शन जारी है और ऐसे में swati maliwal उन्हीं महिला खिलाड़ियों से मिलने के लिए पहुंची थी। swati maliwal जो दिल्ली में कानून व्यवस्था को लेकर, महिलाओं के खिलाफ बढ़ रहे अपराध को लेकर भी बोलती नहीं है। swati maliwal जब बीती रात ही सड़क से गुजर रही थी तो उनका कहना यह था कि मैं महिला सुरक्षा को लेकर थोड़ा मुआयना कर रही थी, उसी दौरान मुझे एक गाड़ी ने टक्कर मारी और उसके बाद जब मैंने उन्हें पलटकर जवाब दिया तो मेरा हाथ उनके विंडो में बंद हो गया। आपने कई बार ये देखा होगा या खुद भी अनुभव किया होगा, अगर गाड़ी का शीशा एकदम से चढ़ाया जाता है तो हाथ कई बार फंस जाता है। swati maliwal कह रही हैं, अभी ये ट्वीट मैं आपको दिखा भी दूंगी, कल देर रात मैं दिल्ली में महिला सुरक्षा के हालात के बारे में जायजा ले रही थी, एक गाड़ी वाले ने नशे की हालत में मुझसे छेड़छाड़ की और जब मैंने उसे पकड़ा तो गाड़ी के शीशे के अंदर मेरा हाथ बंद करके मुझे घसीटा गया। भगवान ने मेरी जान बचा ली। यदि दिल्ली में महिला आयोग की अध्यक्ष ही सुरक्षित नहीं है तो हाल सोच लीजिए कि कैसा होगा। ये ट्वीट भी आप देखिए, वो बता रही हैं कि करीब पंद्रह मीटर तक, दस से पंद्रह मीटर तक उस कार सवार ने मुझे घसीटा और उसके बाद मैंने इस मामले में जांच की बात कर दी है, पुलिस से मैंने इसकी शिकायत की है। लेकिन आप समझ सकते हैं कि दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष के साथ अगर ऐसा हो रहा है, अगर मेरी ही सुरक्षा को लेकर इस तरह की बातें सामने आएंगी तो अंदाजा आप लगाइए कि दिल्ली की जो आम महिलाएं हैं, जो बेटियां घर से निकलती हैं अपने काम के लिए, अपनी नौकरी के लिए, अपनी पढ़ाई के लिए, वो कितनी सुरक्षित होंगी या फिर कितनी असुरक्षित होंगी। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष swati maliwal पहली बार नहीं है, पहली बार नहीं है जब इस तरह की आवाज़ उठा रही हैं। क्योंकि अंजलि के केस में भी उन्होंने बहुत बढ़ चढ़कर अपनी भूमिका को सामने रखा, उन्होंने निधि के खिलाफ कार्रवाई की मांग भी की। अब थोड़ा सस्पिशियस ये लग रहा है कि इस मामले में क्या जानबूझकर कहीं swati maliwal को या उनकी जान को नुकसान पहुंचाने का कोई इरादा तो कार सवार का नहीं था? इस मामले में हालांकि जांच आगे बढ़ रही है, लेकिन ये मामला हैरान भी करने वाला है, साथ ही साथ परेशान भी करने वाला है। इस मामले में Delhi पुलिस कह रही है कि हमने इस मामले में जो आरोपी था उसे अरेस्ट कर लिया है। सैंतालीस साल के हरीश चंद्र के रूप में उसकी पहचान हुई है और साउथ Delhi के डीसीपी हैं चंदन सिंह, जो बता रहे हैं कि swati maliwal को जिसने उसके साथ उनके साथ बदसलूकी की या फिर कार में हाथ उनका रह गया और उसे घसीटा गया, वो कह रहे हैं कि इस शख्स की हमने जांच शुरू कर दी है, हिरासत में लिया गया है। लेकिन वाकई ये घटना जब मैंने पढ़ा इस न्यूज़ के बारे में तो मुझे भी हैरानी हुई। आपको भी ये न्यूज़ जाननी चाहिए। और Delhi में महिला सुरक्षा को लेकर वाकई सोचने वाली चीज़ें हैं। Delhi पुलिस को अब कुछ कड़े और बड़े कदम उठाने चाहिए ताकि कम से कम Delhi में रहने वाली महिलाएं खुद को सेफ सिक्योर समझ सकें। ये विश्वास Delhi पुलिस को दिलाना होगा।